Hello everyone, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने स्किन को ग्लासी, ग्लोइंग और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट कैसे बना सकते हो वो बताऊंगी। तो ये रेमेडी आप अगर गर्मियों में देख रहे हो तो ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि ये रेमेडी बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। और अगर आप इसको ट्राई करोगे ना तो आपको कोई भी मतलब क्रीम, कोई भी लोशन लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके चेहरे से जितनी भी गंदगी है ना वो बिल्कुल आराम से निकल जाएगी। तो ट्राई करना तो एक बार बनता ही है ना, आप इसको ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि आपके स्किन को इतनी ग्लासी, इतनी सॉफ्ट बना देगी ना कि आप खुद भी एक बार शॉक हो जाओगे। क्योंकि आपको पता है गर्मियों में स्किन बहुत ही रूखी हो जाती है, बहुत ही रफ हो जाती है। तो ये रेमेडी उसी के लिए है। तो आप इसके लिए इस रेमेडी को मैनिक्योर पेडिक्योर के रूप में भी यूज़ कर सकते हो और साथ साथ आप इसको फेशियल के फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हो। तो रेमेडी बहुत ही ज़बरदस्त और अमेजिंग होने वाली है। तो आप देख सकते हो, ये मैंने, आप देख सकते हो रेमेडी इस तरीके से हमारी बनके तैयार होगी। तो बनाने के लिए ये मैंने आलू ले रखा है और ये ले रखा है मैंने Eno. तो आप सोच रहे हो कि Eno तो हमारे एसिडिटी हो जाती है उसके लिए यूज़ की जाती है ना, बट मैं आपको बताऊंगी कि Eno हमारे हाथ पैरों की गंदगी और बिल्कुल शरीर की गंदगी भी निकालने के लिए काम में बहुत ही अच्छी तरीके से लिया जाता है। और मैंने साथ साथ में आलू ले रखा है। आलू तो सभी को पता है कि हमारा सब्जियों का राजा होता है। राजा के बाद ये पता है हमारे बॉडी के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। आलू के अंदर जो आलू का जूस होता है ना उसके अंदर रहता है स्टार्च अवेलेबल, और जो स्टार्च रहता है ना वो बहुत ही आसान तरीके से जितनी भी गंदगी होती है ना उसको निकालने में काम करता है और बहुत ही ईजी तरीके से आपके स्किन को भी ग्लोइंग और सॉफ्ट बना के तैयार करता है। तो आप इस तरीके से आपको एक आलू ले लेना है और आलू लेने के बाद आलू का अच्छी तरीके से धुल लेना है और फिर इसका छिलका उतार उतार कर इसको अच्छी तरीके से कद्दूकस कर लेना है। तो कद्दूकस करने के लिए नॉर्मली मैंने जो अदरक कद्दूकस करते हैं ना वही वाला कद्दूकस करने वाला लिया है, तो इसी से कद्दूकस कर लेंगे। और प्लीज़ अगर आपको ये रेमेडी अच्छी लगे तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसके इफेक्ट बहुत ही अच्छे आते हैं। और आप चाहो ना, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो इसको चेहरे पे स्किप कर दीजिएगा। अगर नॉर्मल है अगर आपकी स्किन है ना तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा चेहरे पे भी, बट अगर सेंसिटिव स्किन तो चेहरे पे आप स्किप कर दीजिएगा, केवल आलू का रस और आप थोड़ा सा ना जो Eno है ना उसकी जगह आप थोड़ा सा जो होता है ना हमारा रोज़ वाटर उसको डालकर भी यूज़ कर सकते हो। बट अगर आपकी स्किन नॉर्मल है मेरी जैसे तो आप चेहरे पे ट्राई कर सकते हो। बट अगर आपको ट्राई करना है इस रेमेडी को, अगर आपकी सेंसिटिव स्किन भी है तो, तो आप इसको हाथ पैरों पे ट्राई कर सकते हो, कोहनी पे ट्राई कर सकते हो, डार्क नेक की प्रॉब्लम है तो उस पर ट्राई कर सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से गंदगी निकालने का काम करेगी ये। और इस तरीके से मैंने देख सकते हो आलू को भी बातों बातों में कद्दूकस पूरा कर दिया है। तो आलू का रस को अच्छी तरीके से हम निकाल लेंगे दूसरे कटोरे में। और आलू के रस में स्टार्च अवेलेबल होता है और स्टार्च ही हमारे स्किन को बहुत ही ईजी तरीके से डिटैन करता है और बहुत ही ईजी तरीके से Pigmentation को remove करता है और बहुत ही ईजिली, बहुत ही instant वे में आपकी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट और ग्लासी करता है। तो ये देख सकते हो आलू का रस कितने आसान तरीके से निकाल रही हूँ मैं। तो इस तरीके से आलू के पूरे रस को निकाल देना और फिर ये जो आलू का बचा हुआ ना ये कद्दूकस वाला मटेरियल, इसको फेंकना नहीं है, इसको किसी भी सब्जी में यूज़ कर लेना, मतलब धुल वुल कर अच्छे तरीके से हाइजीन के साथ साथ।
तो आलू का रस अच्छी तरीके से पूरा निकल चुका है, आप ये देख सकते हो। तो आलू का रस मैंने पूरी एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर लिया। तो ये नॉर्मली जो नीचे ना स्टार्च है और आपको ना ये बिल्कुल आलू को काला नहीं करना है आलू के रस को। अगर आप थोड़ी देर आलू के रस को भी रख दोगे तो ये काला हो जाएगा, तो काला वाला नहीं करना है। तो आपको इस तरीके से ये जो ये रस है ना, ये बिल्कुल फ्रेश यूज़ करना है। तो अब ना क्या करूँगी मैं, Eno को फाड़ लूँगी पैकेट को। तो इस तरीके से मैंने Eno के पैकेट को कट कर लिया है और अब इसको Eno को डाल देंगे हम। तो आलू के पेस्ट में मैंने Eno को डाल दिया, आप ये देख सकते हो। तो अब ये अपने आप ये रिएक्शन करना स्टार्ट कर देगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप ये देखिएगा अपने आप ये रिएक्शन बहुत ही ईजी तरीके से करना स्टार्ट हो चुका है। ये अगर आपकी कोहनी बहुत ही ज़्यादा काली हो रही है, मतलब गंदगी से भी और नॉर्मली वैसे भी बहुत ज़्यादा ब्लैक हो रही है, तो आप कोहनी पे भी ट्राई कर सकते हो, डार्क नेक की प्रॉब्लम है वहाँ पे भी ट्राई कर सकते हो, चेहरे पे भी ट्राई कर सकते हो, हाथ पैरों पे भी ट्राई कर सकते हो। चेहरे के लिए तो मैंने आपको बता दिया सेंसिटिव स्किन है, तो आप लीजिएगा आलू का रस और थोड़ा सा आप ले लीजिएगा रोज़ वाटर, तो उसको दोनों को मिक्स करके लगा लेना। नॉर्मल मेरी तरह स्किन है तो ये वाला रेमेडी लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपके। तो ये देख सकते हो अब आपको ये बिल्कुल अलग ही फॉर्म में दिख रहा होगा। लिया तो हमने थोड़ा सा बनाया था, बट आप देख सकते हो इसका जो क्वांटिटी है ना वो डबल से ट्रिपल हो चुकी है और ये दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा आपको। तो इस तरीके से ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। यही तो बात होती है हमारी रेमेडीज़ की। तो कुछ आप नॉर्मली इस तरीके से देसी चीज़ें भी यूज़ करते हो ना तो बहुत ही ईजी तरीके से आपको अच्छा ये बहुत ही ईजी तरीके से रिजल्ट दिखाती है। तो ये देख सकते हो मैंने हाथ ले रखा है, मतलब मेरे हाथ ले रखा है और अब इसमें मैं ट्राई करके आपको दिखाऊंगी। तो आपको क्या करना है, मैं इस रेमेडी को ना दोनों ही हाथों में ट्राई करूँगी क्योंकि इसके रिजल्ट अमेजिंग आते हैं। तो एक हाथ को गोरा करने से अच्छा है ना कि हम दोनों में ही ट्राई कर ले। तो इस तरीके से अच्छे तरीके से आप ये देख सकते हो, आपको लगा लेना है सबसे पहले और फ़र्क आप देख सकते हो जितनी भी गंदगी होगी ना अब निकल जाएगी। और आपको ये नहीं है कि आपने रेमेडी केवल लगा लगा ली और फिर आप मेरे से बोल रहे हो कि आपको रिजल्ट ही नहीं मिले, तो आपको रिजल्ट तभी मिलेंगे तब आप इसकी मसाज भी करोगे, क्योंकि आप अगर अच्छी तरीके से मसाज करोगे तभी तो ये डेड डेड पोर्स को हटा पाएगी, remove कर पाएगी और अच्छे तरीके से स्किन के अंदर भी जा पाएगी इस तरीके से, ताकि जो भी गंदगी है वो निकल सके और निकाल सके रेमेडी। तो इस तरीके से देख सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से आपको अच्छे तरीके से मसाज कर लेनी है और मसाज करोगे ना तो जितना ही आपके लिए अच्छा होगा। तो ये देख सकते हो हाथों में अच्छी तरीके से आपको लेके भी रखना है और मैं तो अच्छी तरीके से मसाज कर रही हूँ। वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो जाता है इसीलिए मैंने थोड़ा सा स्पीड दे रखा है, बट आपको जो मसाज है वो धीरे धीरे ही करनी है। आपको थोड़ा तेज़ लग रहा होगा तो उसको आपको थोड़ा सा इग्नोर करना है और आराम आराम से ही करना मसाज। ये नहीं है कि कभी आपका हाथ ही पूरा लाल हो जाए। तो अच्छी तरीके से मसाज कर लेंगे ताकि जितनी भी गंदगी हो निकल सके। तो मैं अब दूसरे हाथ पे भी ट्राई कर लूँगी। तो अब आपको थोड़ा सा ये दूसरा वाला हाथ गोरा लग रहा होगा तो मैं उसका आपको रीज़न बता देती हूँ, क्योंकि अभी इसमें ना पानी नहीं लगा और पानी लगने के बाद इसकी भी इसी तरीके से थोड़ा सा हालत हो जाएगी। तो आपको ना ये दस मिनट के लिए रखना है इस पेस्ट को अपने हाथों में और फिर दस मिनट के बाद ठंडे पानी से धुल लेना है। साबुन वाबुन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको धुलो ना उसके बाद अच्छे तरीके से आपको थोड़ा सा आप मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो, आपको लगाना है तो, नहीं तो मैंने तो कुछ भी नहीं लगाया था। तो इस तरीके से दस मिनट के लिए इसको भी रख लेना है और दस मिनट के बाद मैं आपको रिज़ल्ट दिखाती हूँ। तो मसाज आपको करते रहना है बीच बीच में, इसका भी ध्यान रखना है। तो ये मैंने दस मिनट के बाद आप हाथ देख सकते हो कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, कितने सॉफ्ट लग रहे हैं। हफ्ते में दो बार ट्राई कीजिएगा, रिजल्ट बहुत ही अच्छा और बहुत ही अमेजिंग आपको मिलेंगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।